दोस्तों, आप देख रहे हैं youth India live और मैं हूं आपके साथ अश्विनी सिंह राजपूत। आज बात करेंगे मोहम्मदी के मेले के इतिहास के बारे में। मोहम्मदी मेले का इतिहास क्या है और ये कितने वर्षों से चलता आ रहा है, आज के समय और पहले के समय में क्या अंतर रहे होंगे, तमाम बातें हम आज वार्तालाप करेंगे अतुल रस्तोगी जी से। अतुल रस्तोगी जी लोक भारती के ज़िले के संयोजक भी हैं, तमाम चीज़ों से एक्टिव रहते हैं, लगातार पोस्टों के माध्यम से लोगों को जानकारी पहुंचाते रहते हैं हमारे इतिहास के बारे में। तो आज बात करेंगे मोहम्मदी के मेले के इतिहास के बारे में। तो आपका सर बहुत बहुत धन्यवाद कि आज आपने सर समय दिया। तो जो मोहम्मदी का मेला है जल्दी शुरू होने वाला, एक दो दिन शेष रह गए हैं, क्या इसका इतिहास है? दर्शकों को पता होना चाहिए कि हमारा इतिहास क्या है मोहम्मदी का, ये मेले के बारे में बताइए थोड़ा।
धन्यवाद अश्विनी जी। मोहम्मदी का श्री राम लीला ये बहुत ही विख्यात रहा है और इसकी ख्याति बहुत दूर दूर तक रही है। हम लोग अगर पूर्व में पीछे जाएं तो इसका इतिहास सन 1899, मतलब आज से 125 वर्ष पहले यहाँ पर यह मेला शुरू हुआ था। जो हमारे पास जो सूचनाएं आई, बुजुर्गों से जो बात होती रही, हमारे पिताजी जो बताते रहे, उसके अनुसार स्वर्गीय बिंद्रा प्रसाद भल्ला और स्वर्गीय बच्चू भट्ट, इन लोगों ने अपना कुछ अन्य साधुगण थे, और ये जो पुतन्नी तिराहे पर कदम्ब शिव मंदिर जो है, उस समय एक छोटी सी मठिया थी, चौतरा बना हुआ था। तो वहाँ पर चर्चाएं होती थी कि सब जगह रामलीला होती है, हमारी मोहम्मदी में क्यों नहीं होती है। तो इन लोगों ने भाई प्रयास किया कि भाई शुरू करना चाहिए। तो शुरू करना चाहिए तो कैसे शुरू करना चाहिए? तो उस समय किसी प्रकार के कोई संसाधन नहीं थे। अब संसाधन नहीं थे, मेला शुरू करना है, लेकिन हौसला थे। और पुराने समय में लोगों में आपसी सहयोग की भावना और आपसी स्नेह, सद्भाव ये बहुत था। तो उन्होंने शुरुआत की, उन्होंने कहा कि चलो भाई हम लोग शुरुआत करते हैं। तो शुरू में 25-25 पैसे एकत्र किए गए और कुल सवा पाँच रुपये एकत्र हो गए और सवा पाँच रुपये में मेला कराने का संकल्प हो गया। और उस समय सवा पाँच रुपये भी बड़ी रकम थी।
जी जी।
और उसके बाद फिर जब ये समाज में इसकी चर्चा शुरू हुई तो जो ब्राह्मण समाज के लोग थे उन्होंने शहर से स्वीकृति दे दी कि लीला का मंचन और जो पात्र बनेंगे तो वो हमारी तरफ से हम सब बनवाएंगे, सजवाएंगे भी, बनवाएंगे भी।
और जो हमारे जो किन्नर वर्ग के लोग थे, उन्होंने कहा कि जो नृत्य की व्यवस्था है वो व्यवस्था हमारी तरफ से रहेगी। हमारे जो कहार बिरादरी के लोग थे, उन्होंने कहा कि ये पालकी उठाना है या तलवारबाजी है, पट्टेबाजी है और इस तरीके से जो भी काम है तो वो हमारा समाज करेगा।
जी।
और इस तरीके से धीरे धीरे हर समाज के लोग आगे आए और आगे आने के बाद फिर सब लोग जब एक साथ लगे तो मोहम्मदी का मेला जो है वो प्रारंभ हुआ। शुरुआत में यहाँ की एक परंपरा रही है अश्विनी जी कि यहाँ पर लीला जो है वो मैदान में खेली जाती है, मंच के ऊपर नहीं होती है।
जी। जी।
तो ये भी यहाँ के लिए एक अद्भुत है और उसका पालन आज भी हो रहा है। तो जो एक परंपरा बन गई कि लीला मैदान में होगी, तो मैदान में लीला होती रही और उसी तरीके चलता रहा। यहाँ पर एक बात हम आपको और बताना चाहेंगे कि जब ये मेला की शुरुआत का संकल्प हुआ, जगह नहीं थी, संसाधन नहीं थे, तो राजा साहब मोहम्मदी ने उस समय ये जो जहाँ पर मेला लग रहा है, ये जगह राजा साहब ने जो है मेला को दे दी।
जी, जी।
उन्होंने कहा ठीक है, ये मेला के लिए हम ज़मीन दे रहे हैं। मेला प्रारंभ हो गया और प्रारंभ होने के बाद फिर धीरे धीरे जो है मेले ने अपनी ख्याति को अर्जित करना शुरू किया। और आपको उदाहरण देना चाहेंगे कि वर्तमान में जो लीला करा रहे हैं पंडित चंद्रभाल मिश्रा जी, इनके ससुर स्वर्गीय पंडित भिखारी लाल मिश्र याज्ञवल्क्य वो कराते थे।
जी, जी।
उससे पहले उनके पिताजी स्वर्गीय रामविलास मिश्रा जी वो कराते थे और उससे पहले लल्ला महाराज जी जो उनके पिता थे, हमारे जो पंडित भिखारी लाल जी के बाबा, वो लीला करवाते थे।
हम्म।
और एक प्रसंग आता है कि सन 1950 में पंडित लल्ला मिश्रा जी जो हैं रास तिलक की जो है लीला करवा रहे थे और रास तिलक की लीला करवाते करवाते वहीं पर जो है लीला स्थल पर भी उनका निधन हो गया।
अच्छा।
तो ये बड़ा चर्चा का विषय रहा कि कितनी पुण्य आत्मा थे कि भगवान के श्री चरणों में जो है उनका निधन हो गया और उस परंपरा का निर्वहन आज भी वैसे ही चलता चला आ रहा है।
जी।
पंडित भिखारी लाल जी के चूंकि कोई बेटे नहीं थे, एक बेटी थी, तो दामाद के रूप में चंद्रभाल जी यहाँ रुके और आज जो लीला हो रही है वो उनके माध्यम से संपन्न हो रही है।
सवाल है कि इतनी पीछे जो प्रथा चली आ रही है, लोग दायित्व पे दायित्व अपने निभा रहे हैं। एक बात सामने निकल कर ये आती है कि पहले इतनी चीज़ें नहीं, आधुनिक चीज़ें नहीं हुआ करती थीं। आज के समय में राम बारात भव्यता के रूप से निकलती है, शंकर बारात भी भव्य के रूप से निकल निकाली जाती है। तो तब ये ताम झाम कैसे मैनेज होते थे, क्या चीज़ें रह, रहती थी उस समय, ऐसा क्या होता था? आज समय डीजे हैं, उस समय क्या हुआ करता था? आज के समय तमाम लाइटें हैं, डांसर हैं, उस समय ऐसा क्या हुआ करता था, ये भी थोड़ा बताइए पहले।
देखिए अश्विनी जी, हम आपको बताना चाहेंगे कि जहाँ पर आदमी के हौसले होते हैं, उत्साह होता है, तो उस उत्साह की तुलना कभी भी संसाधनों से नहीं की जा सकती है, क्योंकि जो आनंद है वो उत्साह में है, संसाधनों में नहीं है।
जी।
संसाधन नहीं है उसकी कोई बात नहीं, उत्साह लोगों में अगर है तो वो उसमें भी प्रसन्नता ढूंढ लेंगे। हम आपको एक उदाहरण देना चाहेंगे कि आपको भूख लगी हो और जब भूख लगी होगी तब आपको रूखी सूखी भी भोजन के रूप में कुछ दे दिया गया तो आपको बहुत स्वाद आएगा, और आपका पेट भरा हुआ हो, आपको चाहे जितने छप्पन व्यंजन रख दें आपको वो स्वाद नहीं आएगा।
जी जी। जी सही बात।
तो वही एक बात यहाँ पर भी लागू होती है कि आज संसाधन हैं लेकिन आज वो उत्साह नहीं है जो पहले हुआ करता था। और हम आपको उदाहरण देते हैं कि पांडे जी थे, वो हनुमान जी बनते थे, तो वो हनुमान बनते थे तो ये तो अपना परंपरा के जैसे हनुमान बनते थे वो भी बनते थे, लेकिन वो हनुमान बनने के बाद वो पात्रों को अपने कंधे पर बैठालते थे।
जी।
और जैसा कि हमने आपको बताया है कि लीला मैदान में होती थी, तो उस मैदान के वो कई चक्कर पात्रों को कंधे बैठाले बैठाले लगाते थे और कभी कोई ना उन्होंने पारितोषिक लिया ना कुछ लिया।
जी।
तो ये भाव है और ये भाव पैदा करता है कि हम अच्छे से अच्छा अपने नगर के लिए और अपने समाज के लिए करेंगे। तो ये भावना जब जागृत हो जाती है तो वहाँ पर आनंद ही आनंद होता है, वहाँ पर संसाधन कोई देखता ही नहीं।
जी।
दूसरा उदाहरण हम आपको देना चाहेंगे, हमारे यहाँ वरिष्ठ अधिवक्ता हैं श्रीमान पंडित हरिशंकर शुक्ला एडवोकेट।
जी। जी।
उनके पिताजी स्वर्गीय जगदीश प्रसाद शुक्ला और उनके बाबा वो परशुराम बनते थे। और परशुराम बनने में अभी हमारा उनसे जल्दी ही बात हुई थी, तो वो अपना संस्मरण बताने लगे कि अतुल, जब हम परशुराम के वस्त्र धारण करते हैं तो उस समय एक विशेष प्रकार का रोमांच जैसे जैसे हम धारण करते चले जाते हैं वैसे वैसे एक विशेष प्रकार का रोमांच हमारे शरीर में आ जाता और आने के बाद हमारे हाव भाव बिल्कुल परशुराम जैसे ही हो जाते थे।
जी।
और हम घर से पैदल चलते थे और पैदल चलने के बाद कोई किसी की मजाल नहीं थी हमारे सामने आ जाता, हर आदमी तुरंत एकदम से रास्ता दे देता था और ठीक वैसा ही माहौल बनता चला जाता था जैसा प्रभु श्री राम के समय धनुष यज्ञ की लीला जो हुई थी उस समय जो हुआ था। तो ये भाव स्वतः प्रकट होते हैं, ये लाए नहीं जाते हैं।
जी जी।
और अपने धर्म के प्रति जब आदमी में ये भाव आ जाता है तो उसकी बात ही कुछ और है, उसको शब्दों में सही से प्रकटीकरण नहीं हो सकता है।
बात जब इतिहास की हो रही है तो इतिहास के संबंध में ही हम और जानने की कोशिश करेंगे। हमारी आपसे एक बात बात हो रही थी कि पहले हमारे जब राम बारात निकलती थी तो हाथियों की संख्या बहुत हुआ करती थी। ऐसा क्या तो और लोग देखने के लिए दूर दूर से आते थे, ऐसा क्या था कुछ?
देखिए, बचपन का एक हमें प्रसंग याद है, हम छोटे से थे और ये घटना होएगी सन पचहत्तर छिहत्तर के आसपास की।
जी।
तो उस समय स्वर्गीय रमेश चंद्र गुप्ता जो यहाँ के चेयरमैन भी रहे हैं, उनके समय में वो अध्यक्ष थे, हमारे पिताजी उस समय मंत्री थे। तो रमेश जी ने जो राम बारात की व्यवस्था की तो उस समय 22 हाथी आए। आप कल्पना कर सकते हैं, आजकल एक दो हाथी बुलाना मुश्किल हो गया है और उस समय 22 हाथी आए थे।
जी।
उसमें एक घोड़ा भी था और एक ऊँट भी आया था और बड़ी ही भव्य जिसे बारात कहा जा सकता है।
जी।
और ये आप समझिए कि आज से पचास साल पहले ये निकली, तो जब पचास साल पहले इतनी भव्य निकल सकती है तो आप समझ सकते हैं कि उत्साह का क्या स्तर रहा होगा।
जी।
और तब हमारी मोहम्मदी की आबादी भी कम थी, लेकिन मोहम्मदी का समाज का, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, वो सभी लोग जब बारात निकलती थी तो सड़क के दोनों ओर लोग खड़े होकर के वो देखते थे और बारात का स्वागत करते थे। जगह जगह बारात का स्वागत होता था, वैसे ही होता था जैसे कि बारात आई हो हमारे यहाँ।
जी।
आप लोग देखते हैं उसके चिन्ह आज भी मोहम्मदी में है।
जी।
हमारे यहाँ बाजारगंज में जहाँ पर रस्सी बान आदि बिकते हैं, वहाँ पर आज भी वो जानकी नगर बना करके जो है बिल्कुल मिथिला बना दी जाती है और वहाँ पर जो बारात आती है उसका पूरा स्वागत किया जाता है, सबको प्रसाद खिलाया जाता है, चाय नाश्ते आज सबकी व्यवस्था होती है।
हम्म।
आगे बढ़ते हैं तो श्रीमान राम कुमार गुप्ता जी और उनके जो सहयोगी गण हैं वो लोग अपना सब सेवा करते हैं। जगह जगह कोई पानी पिला रहा है, कोई चाय पिला रहा है, वो व्यवस्था आज भी चल रही परंपरागत रूप से। प्राचीन काल में जो हमारे बुजुर्गों ने जो परंपराएं डाल दी, उनका निर्वहन हमको खुशी होती है कि वो निर्वहन आज भी लोग कर रहे हैं।
एक सवाल है जो मेरे जहन में था, हम आपसे पूछना चाह रहे थे कि हर जगह दशहरा मनाया जाता है तो रावण दशहरे के दिन फूका जाता है, अपने यहाँ पूर्णमासी को फूका जाता है। इसके इस संबंध में थोड़ा भी हमारे दर्शकों को बताइए, ऐसा क्यों हमारे यहाँ?
देखिए अश्विनी जी, पहले यहाँ पर भी दशहरा के दिन ही रावण वध होता था, लेकिन मेले की ख्याति धीरे धीरे इतनी बढ़ गई कि आयोजक लोगों को अब ये चिंता सताने लगी कि इतना मेला कैसे मैनेज करें। एक चीज़ हम आपको और बताना चाहेंगे कि मेले में हमारे यहाँ पिताजी स्वर्गीय कामेश्वर दयाल रस्तोगी जी, उनका बहुत बड़ा योगदान था और लगभग 25 से 30 साल जो है वो सक्रिय रूप से मेला में रहे।
जी।
कभी वो अध्यक्ष रहे, कभी वो उपाध्यक्ष रहे, कभी वो महामंत्री रहे, लेकिन उनका जो योगदान था वो सर्वोपरि था। और जब ये मेला, पिताजी भी मतलब 50-60 साल हो गए हैं इस बात को कि तब से वो इसमें योगदान देते, पैंतीस साल तो उनका निधन हुए हो चुके हैं, उससे पहले वो करते थे।
जी जी।
तो जब ये ख्याति बढ़ी संख्या भीड़ की भी बढ़ी और ये पूरा नगर का एक आयोजन हो गया, पूरे क्षेत्र के लोग आने लगे।
जी।
फिर ये विचार हुआ कि मेला जो है ये इसको और बढ़ाया जाए, इसकी संख्या जो दिनों की है वो बढ़ाई जाए, इतने में अब मैनेज नहीं हो रहा है। तब इसमें सभी के विचार से मीटिंगें हुई और उसमें ये तय हुआ कि अब ये पूर्णमासी को जो है रावण वध किया जाएगा। और आप देखते होंगे कि नवरात्र के प्रथम दिन ये झंडारोहण के साथ मेले का शुभारंभ हो जाता है।
जी।
उसके अगले दिन भगवान शंकर की बारात निकलती है और उसके बाद फिर लीला और ये सभी कार्यक्रम शुरू हो जाते हैं। धनुष यज्ञ होता है और धनुष यज्ञ के दिन ही रात में राम बारात निकलती है, जो धीरे धीरे अपनी भव्यता को प्राप्त होती जा रही है, बहुत बड़ी निकल रही है।